हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपके गार्डनर दोस्त। आज आपको कराती हूँ नर्सरी की सैर। आज मैं नर्सरी गई थी सुबह, दोपहर में तो मौसम इतना अच्छा था, क्लाउडी था, लेकिन जब जाने का टाइम आया तो धूप निकल आई थी, इसलिए मैं शाम को गई थी। इस बार मैं मानसून में नर्सरी ज़्यादा नहीं जा पाई हूँ क्योंकि मौसम इतना अजीब सा चल रहा है, धूप निकली रहती है। लेकिन चलिए आज तो मैंने कहा लेके ही आते हैं पौधे। फिर दिया आई हुई है, दिया चली जाएगी, तो इसलिए प्लांट्स लेके लगाना बहुत बड़ा काम होता है, हेल्प थोड़ी सी मिल जाए तो अच्छा रहता है। तो आज मैं देखा, मैंने कहा देख के आते हैं। और पौधे देखिए, जो गार्डनर है वो एक बार जाएगा ना तो बिना लिए तो आएगा नहीं, और जाने के इंटेंशन से ही, लाने के इंटेंशन से ही गई थी मैं। तो देखिए लाई हूँ और वो कल की वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि मैं क्या-क्या लेके आई हूँ, और अभी भी शायद आपको दिख जाए मैं सेलेक्ट क्या कर रही हूँ। ये देखिए, ये गार्डन टॉयज़ हैं, एसेसरीज़ हैं, ये छोटे-छोटे गमले वगैरह हैं। ये आजकल हर जगह मिलते हैं। देखिए छोटे-छोटे गमले हैं, ऐसे हाथी मेरे पास भी हैं, सेम ऐसे हाथी हैं मेरे पास। और छोटे-छोटे कई गमले हैं। देखिए ये छोटे-छोटे प्लांट्स हैं, वही सौ दो सौ रुपये में ये छोटे-छोटे मिलते हैं आपको। छोटे सिरेमिक पॉट्स में लगाने हो ना। एंजॉय पोथोस है, ये देखिए मनी प्लांट है, है ना। फिर ये इसमें वो भी मनी प्लांट मिलती है, नियॉन मनी प्लांट भी मिलती है। सेंसिवेरिया के छोटे-छोटे प्लांट्स भी हैं, बिगोनिया के प्लांट्स भी हैं। और ज़्यादातर मैंने आपको अभी भी थोड़े दिन पहले वीडियो में दिखाया है कि एग्लोनिमा का प्रोपेगेशन कैसे करते हैं। एग्लोनिमा आजकल बहुत मिल रहे हैं आपको नर्सरीज़ में, आप जाके देखें। अगर आपके पास एग्लोनिमा प्लांट है तो आप एग्लोनिमा जो है वो डिवाइड कर सकते हैं छोटी छोटी। देखिए ये पोर्चुलाका की पौध है। और ये जो जेड प्लांट की मैंने कटिंग्स देखी, आजकल इतनी महंगी मिलती हैं। एक एक कटिंग जो है वो आ, कितने की बता रहे थे वो, सौ की पता नहीं, फिफ्टी की, थर्टी रुपीज़ की, सॉरी, एक कटिंग थर्टी रुपीज़ की। और मैं तो इतने ढेर के ढेर कोई दस दस किलो उसकी कटिंग फेंक देती हूँ, मैं कहाँ इतना प्रोपेगेट करूँ। अब देखिए एक चीज़ आपको बताऊँ, अब मेरे को ये मैं भी ले रही हूँ, आपको भी बताती हूँ। इस टाइम गुलदाउदी की कटिंग्स अगर आपको लगी हुई मिले नर्सरीज़ में तो वो ले आएँ, और अगर आपके पुराने गुलदाउदी आपने सेव किए हैं तो उसमें से बना के कटिंग्स लगा लें। तो मुझे कुछ यहाँ कटिंग्स अच्छी लगी छोटे वाले गुलदाउदी की, तो मैंने वो कटिंग्स भी ली हैं। इस टाइम अगर आपने कटिंग नहीं लगाई है तो नर्सरी से कटिंग ले आए हैं आप, फिर वो बड़े पौधे हो जाते हैं, उससे अच्छा अभी आप कटिंग लगाएं तो अच्छा है। देखिए ये सिंगोनियम के डॉफ वैरायटी की कटिंग में मिलती है। बाकी ये देखिए सारे प्लांट्स आप देखते ही रहें। देखिए एग्लोनिमा ही आपको ज़्यादा दिखेंगे और सेंसिवेरिया, ये दो प्लांट्स बहुत ज़्यादा दिखते हैं। और फिर अरेका पाम की अलग अलग जो है वो कोई छोटा, कोई मिडल हाइट का, कोई बड़ा। ये अब अरेका पाम तो नहीं है एग्जैक्टली, पर मेरे को एग्जैक्ट पाम का नाम नहीं इसका पता है। ये अरेका पाम है छोटे छोटे जो लगे हुए हैं। अगर इन्हीं को आप थोड़े बड़े गमलों में लगाएँगे तो ये वैसे ही फुल हाइट लेंगे बड़े वाले। कोई ड्रॉफ अरेका पाम जैसी कोई ऐसी वैरायटी नहीं होती है। जब ये छोटे होते हैं तो छोटे गमलों में लगा लेते हैं, बड़े होते हैं। देखिए जीजी प्लांट बहुत मिल रहे हैं। अगर आपके पास जीजी है तो इस टाइम आप कटिंग भी लगा सकते हैं। ये बैम्बू पाम है, बैम्बू जैसी शेप है, पाम के प्लांट हैं ये। पाम इस टाइम अच्छे बहुत चलते हैं। ये जो मौसम होता है ना, वैसे तो सभी पौधों के लिए बहुत अच्छा होता है। अरेलिया देखिए, ये गोल गोल पत्तों वाला अरेलिया की वैरायटीज़ बहुत मिल रही हैं नर्सरीज़ में इस टाइम। मुझे एक्चुअली ना बताऊंगी आपको, पौधे कुछ लेने थे, मेरे कुछ गमले खाली हो गए तो उनके लिए मुझे कुछ पौधे लेने थे, इसके लिए ही मैं गई थी। और आपको कल दिखाती हूँ मैं क्या लेके आई हूँ। ये सारी छोटी छोटी पौधे हैं, हैंगिंग बास्केट्स भी बहुत मिल रही हैं नर्सरीज़ में। और देखिए ये पौध है, इसमें जो है गेंदे की पौध मिल रही है, सब्जियों की पौधे इस टाइम आपको नर्सरीज़ में बहुत मिलेंगी। और पोर्चुला का है ये सारी, ये देखिए ये जेड की एक अलग वैरायटी है। और इस टाइम आप बोगनविलिया भी ले सकते हैं। बोगनविलिया की कटिंग लगाइए इस टाइम, कटिंग बहुत अच्छी लगती है बोगनविलिया की। और और जो आपने बीज लगाने हैं सब्जियों के वो लगाइए। वैसे मैं कहती हूँ आपको नर्सरी से ना छोटी छोटी पौध सब्जियों की लानी चाहिए, वो जो है ना अच्छी क्वालिटी की तैयार की हुई पौध होती है तो वो आपके लिए अच्छी रहती है बीज लगाने से भी ज़्यादा। हाँ, अगर बीज आप लगा के लगा सकते हैं कोई बात नहीं, अगर अवेलेबल है आसपास कोई नर्सरी है तो जैसे बीज आप दस पंद्रह बीस लाएंगे, वहाँ से आप दो तीन पौध ले आएंगे तो काम चल जाता है। बस इसी चीज़ में ये देखिए, ये इनके जो है वो पॉन्ड बनाया हुआ है नर्सरी में। और इसमें देखिए अम्ब्रेला पाम भी पानी में ही डुबो के रखा हुआ है, इसका गमला वो अच्छा रहता है ऐसे। और इसमें लिली जो है वो वाटर लिली लगी हुई है और वो लोटस भी था इसमें। ये देखिए ये कोलियस भी मिलने शुरू हो गए हैं अब। मैंने कोलियस ध्यान नहीं दिया, लेकिन कोई अच्छी वैरायटी होती तो कोलियस भी मुझे लाने थे, मुझे मैंने ध्यान ही नहीं दिया कोलियस पे। अब घर पे आके मैं बना रही हूँ ना तो मुझे ध्यान आ रहा है कि कोलियस भी लेने चाहिए थे मुझे। इस बार मेरा कोलियस का बहुत नुकसान हुआ, इतनी ज़्यादा गंदी गर्मी पड़ी है कि ग्रीन नेट के नीचे भी जो है ना वो प्लांट्स जो है वो ख़राब हो गए हैं। इतना इस बार तो बहुत ज़्यादा गर्मी। तो ये थी NURSERY की सैर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय। और अगर आप भी NURSERY में नहीं गए हो इस मौसम में, कुछ नहीं खरीदा हो तो आप भी खरीद लाइए। Bye friends.